चलिए एक और नए स्टूडेंट से मिलते हैं, AMAN MISHRA, जिनकी ऑल इंडिया 110 रैंक है और इनको एनआईटी इलाहाबाद अलॉट हुआ है। और अमन जो है वो उड़ीसा से हैं और इन्होंने फाइनल ईयर के साथ ये रैंक अचीव की है। तो अमन, सबसे पहले आपको बहुत बहुत बधाई।
Thank you sir. Sir सबसे पहले आपको, प्रतीक सर को और पूरे इम्पेटस टीम को मैं thank you बोलना चाहूंगा। और फिर भी मेरे फैमिली और मेरे दोस्तों को भी मैं इस रैंक के लिए thank you देना चाहूंगा।
वेरी गुड अमन, मुझे अच्छा लगा कि आप जो जो लोग हमारी लाइफ में सपोर्ट करते हैं उन सबको बनता है कि हम एक प्रॉपर thank you बोलें। अच्छा, ये इंटरव्यू का भी मेरा पर्पज यही होता है कि आप अपनी लाइफ के जो एक्सपीरियंस है वो बताएं, क्योंकि देखो आपने फाइनल ईयर के साथ ये रैंक अचीव की, उड़ीसा में रहते हुए, घर पे ऑनलाइन रहते हुए प्रिपरेशन की और इतनी अच्छी रैंक अचीव की।
जी सर। जी सर। जी जी जी
क्या है कि कई जगह पे या पहले मिसकंसेप्शन होता था, जब तक हम कहीं जाएंगे नहीं या पढ़ेंगे नहीं, होगा नहीं, 2 साल लगेंगे, 3 साल। पर देखो आपने अपनी ये फाइनल ईयर के साथ रैंक भी अचीव की, इतनी अच्छी रैंक के साथ घर रहते हुए प्रिपरेशन किए, दोनों ही आपके अचीवमेंट हैं। तो अमन, मैं चाहूंगा कि आप अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस बताएं। आप उड़ीसा से हैं, तो आपने NIMCET के लिए कब सोचा, किस ढंग से उसकी प्रिपरेशन स्टार्ट की और क्या आपका एक्सपीरियंस रहा है सक्सेस जर्नी में, मैं चाहूंगा आप सब कुछ बताएं।
जी जी सर, मैंने सर यहाँ के उड़ीसा के एक यूनिवर्सिटी से इंटीग्रेटेड बीएड किया हुआ है। सो जब मेरा +3 एक्चुअली ऑनर्स का पार्ट जब खत्म हुआ तब मैंने सोचा कि कुछ एनआईटी वगैरह के लिए ट्राई किया जाए। तो फिर मैंने आईआईटी जाम के लिए सोचा, पर उस समय टाइम इतना कम था कि मैंने कुछ कर नहीं पाया। तब मैंने एक्चुअली एमसीए को सर्च करते हुए जब देखा तो यूट्यूब से मैंने आपके वीडियो देखा। लास्ट ईयर जब तक 2020 के एग्जाम आपके मैजिकल कैप्सूल कोर्स चल रहे थे, तब वहीं से मैं थोड़ा सा पढ़ना स्टार्ट कर दिया था आपसे। फिर जब रिजल्ट आया और सीनियर्स के मैंने इंटरव्यू सुने, स्पेशली जो हर्षिता दीदी थी हमारी, उन्होंने हमारा डर को भगाने में थोड़ा मदद किया उनसे। तो फिर मैंने नवंबर में इम्पेटस ज्वाइन कर लिया, जब ट्रिग्नोमेट्री हमारा चल रहा था। तो फिर मैंने कॉलेज के साथ कंटिन्यू, कॉलेज तब कोविड के कारण थोड़ा बंद था तो टाइम प्रॉपर मिल जाता था पढ़ने के लिए, इसलिए मैंने ले लिया कोर्स। तो फिर प्रिपरेशन स्टार्ट कर दिया। फिर जब थोड़ी बीच में हमारी कॉलेज खुल गई तो थोड़ा दिक्कत आया पढ़ाई में, वो एग्जाम के मैनेज करने में। फिर जब फिर से लॉकडाउन हो गया तो फिर से टाइम पे आ गया स्टडी ठीक ठाक, तो अचीव हो गई अच्छे से। टेस्ट सीरीज वगैरह अच्छे से करने से, एनालिसिस करने से सर अच्छे से बन गया।
वेरी गुड अमन, जैसा भी आपने बोला, जैसे आपने कहा ना कि लास्ट ईयर के जब आपने इंटरव्यू सुने तो आपको कहीं ना कहीं उससे गाइडेंस मिला, और किसी एक, मैं हमेशा बोलता हूँ जो मैं इतने इंटरव्यू डालता हूँ, कोई एक ऐसा इंटरव्यू किसी ना किसी के लिए होता है जो उसको क्लिक कर जाता है और उसकी पूरी इंटायर लाइफ को चेंज कर जाता है।
जी सर। जी
जैसे आपने बोला हर्षिता के इंटरव्यू से आपको फायदा हुआ, ये आप जो आज इंटरव्यू दे रहे हो ना, मैं बिल्कुल श्योर हूँ कि नेक्स्ट ईयर भी कोई ना कोई बच्चा आपका नाम लेते हुए जरूर बोलेगा, और यही मेरे लिए अचीवमेंट है, क्योंकि मैं इंटरव्यू का मेरा मेन पर्पज यही होता है कि आप अपनी लाइफ की सक्सेस जर्नी बताएं, अपने एक्सपीरियंस बताएं, और जो बच्चे कई बार कंफ्यूज होते हैं वो जब इसको सुनते हैं तो अपने आप को रिलेट कर पाते हैं।
जी जी जी।
तो ऑनलाइन का क्या एक्सपीरियंस रहा आपका अमन?
सर ऑनलाइन का एक्सपीरियंस मेरे लिए सर बहुत अच्छा रहा, मतलब क्लासरूम वाली माहौल आती थी और वही पर्सनल ट्यूशन वाली भी माहौल आ जाती थी, दोनों माहौल बहुत एंजॉयबल रहा सर।
<laughs> ओके, बिल्कुल।
आपके साथ बहुत एंजॉय किया सर आपके साथ मैथमेटिक्स करने में।
चलो वेरी गुड। ये बात जरूर है कि हम ऑनलाइन क्लास करते हैं, पर मुझे जब बच्चे ये बोलते हैं ना कि सर एक तो क्लासरूम वाला फीलिंग आया और एंजॉय किया, यही एक सबसे बड़ी बात है। और Impetus Gurukul का ऑनलाइन क्लास क्लासरूम में भी लोगों को कई बार वो चीजें नहीं मिल पाती जो एक हम ऑनलाइन में भी अचीव कर सकते हैं।
जी सर।
तो आप अपने जूनियर्स को क्या मैसेज देना चाहोगे अमन?
जी सर, मैं जूनियर्स के लिए यही मैसेज रहेगा कि वो पूरा बेसिक पर पूरा वर्क करे और टेस्ट पेपर एनालिसिस कंसिस्टेंटली अच्छे से करे, तो फिर जी जी सर.
ठीक है, चलो बहुत मजा आया अमन आपसे बात करके, ऑल the best. अब आप एनआईटी इलाहाबाद में भी ऐसे ही परफॉर्म करें। Once again congratulation.
Thank you sir, thank you so much.
Thank you बेटा।